Uttarakhand की 70 सीटों पर आज मतदान जारी है। मैं इस समय हूं खटीमा की सीट पर, जहां पर दावेदारी है मुख्यमंत्री पुष्कर धामी की। दरअसल Uttarakhand के आंकड़े पिछले कुछ वर्षों में, यानी कि पिछले 20 वर्षों में जब से इस राज्य को बनाया गया है तब से हमेशा दिलचस्प रहे हैं। युवा प्रदेश, युवा नेतृत्व के नाम से बीजेपी तो इस बार मैदान में उतरी है, लेकिन कतारों में जो लोगों की संख्या है, वोटरों की संख्या, वो करीब बयासी लाख वोटर हैं पूरे राज्य में। 632 के आसपास इस बार उम्मीदवार हैं जो मैदान में उतरे हैं। लेकिन साथ ही साथ इस बार क्या पिछली बार से ज़्यादा वोटिंग होगी, जहां पर करीब अड़सठ फीसदी महिलाओं ने वोट किया था। लंबी लंबी कतारें हैं, करीब 11,600 बूथ हैं पूरे Uttarakhand में और 70 सीटों पर मतदान तो जारी है, लेकिन कोविड के प्रोटोकॉल्स और बाकी सारी चीज़ों का ध्यान रखा जा रहा है। लोग सुबह से ही वोटिंग कर रहे हैं। समय 8 बजे से शाम तक का रखा गया है, क्योंकि सुबह कोहरा बहुत होता है, जिसकी वजह से नियमावली में ये परिवर्तन किया गया। हालांकि एक बात बहुत महत्वपूर्ण कि एक ओर जहां पुष्कर धामी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं, तो वहीं बीजेपी भी ये जानती है कि Uttarakhand के इतिहास में एक बार कोई भी मुख्यमंत्री या फिर कोई भी सरकार दोबारा जीत कर आने के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, लगभग असंभव रहा है। आंकड़ों की बात करें तो वोटिंग हमेशा हाई होती है, लेकिन क्या इस बार हरीश रावत, जो खुद यहीं की दूसरी विधानसभा से अपनी किस्मत आजमा रहे हैं, आज उनकी किस्मत का भी फैसला हो जाएगा कि कांग्रेस और बीजेपी में कौन बढ़त और जीत हासिल करेगा। ऐसा माना जाता है कि पहाड़ों पर राजनीति अलग होती है, लेकिन इस बार गहराई में या गड्ढे में कौन जाएगा देखना दिलचस्प होगा। कैमरा पर्सन सूरज पांडे के साथ मनोज्ञा लोईवाल, खटीमा, Uttarakhand, ABP NEWS।